अभी अभी जो संदेश आप सुनने वाले हैं उसे अर्ल नाइट इंगल ने 1956 में लेखा था और रिकॉर्ड गिया था दरसल ये संदेश उस सवाल का जवाब है जिसे वे अपनी नौ वर्ष की उम्र से ही लगातार ढूंटते रहे थे अर्ल नाइट इंगल का जन्म आर्थिक मंदी के दौर में हुआ था चुँकि वे बहुत ही ज़्यादा गरीब थे इसलिए बच्पन में बस एक ही सवाल अर्ल के मन में घुमरता रहता कि क्यों कुछ लोगों का जन्म सिर्फ एशो आराम भोगने के लिए होता है जबकि अन्ने लोग उसके अपने परिवार के ही तरह जिंदगी भर बस जीवित रहने के लिए जूचते रहते हैं जब बड़े बुजर्गों से उसे अपने सवाल का जवाब नहीं मिला तो उसने जो कुछ मिल जाए पढ़ना शुरू कर दिया ये सोच कर कि शायद कहीं इन में उसकी सवाल का जवाब छिपा हो कई साल गुजर गए और जब अर्ल 35 वर्ष का था तो उसने ये संदेश लिखा और इससे रिकॉर्ड करवाया एक शनिवार की सुबर उसकी अनुपस्टिती में सेल्समैनों के एक छोटे समों के बीच उसका रिकॉर्डेट संदेश सुनवाया गया जब अर्ल लोट कर वापस आया तो उसे मालुम हुआ कि उसकी संदेश का उन लोगों पर ऐसा जादु भरा असर हुआ है कि वे अपने परिवार और अपने दोस्तों के लिए उस रिकॉर्डिंग की कॉपी चाहते हैं इस भारी फर्माईश को पूरी करने के लिए अर्ल ने कोलंबिया रिकॉर्ड से बाद की और अपने रिकॉर्ड की कई प्रतियां बनवाई अर्ल के आश्चेरे का ठिकाना नहीं रहा जब बिना किसी विग्यापन, प्रचार या मार्केटिंग के बहुत ही थोड़ी समय में उस संदेश की दस लाग प्रतियां बिख गई अर्ल को स्वर्ण रिकॉर्ड मिला अपने संदेश को अर्ल ने नाम दिया था सर्वाथिक आश्चेरेजनत रहस्य और ये इकलाती रिकॉर्डिंग वो नन्हीं सी पौद थे जिस पर व्यक्तिकत विकास का एक व्यापक उद्योग पनपा और इस्थापित हुआ और चोकि अर्ल ने सर्वाथिक आश्चेरेजनत रहस्य का सच्चा अर्थ धोंड निकाला था जिससे किसी के जीवन की उपलब्धिया निर्धारित होती हैं वे स्वयम भी अपनी घोर निर्धनता से उपर उठकर घर-घर का एक जाना पहचाना नाम बन गये दूर दरास के देशों में उनकी ख्याती थैली उनका दैनिक रेडियो कारिक्रम हमारी बगलती दुनिया का सबसे बड़ा प्रायोजन वाला रेडियो प्रियोग्राम बन गया जिससे देश विदेश में सुना जाने लगा मैं डायना नाइटेंगिल हूँ उन्निस सो नवासी में अपने पती के मृत्यों के बाद से मैं लगातार कोशिश करती रही कि दुनिया को प्रेरित और रोमांचित कर देने वाले अरल के धेरू संदेश नए से नए प्रभावशाली तरीकों से कोने कोने तक पहुचाए ज लिकिन आज भी दुनिया घर के लोग सर्वाथिक आश्चेरेजनक रहसी को एक ऐसा संदेश मानते हैं जिसने उनके जीवन को सबसी ज्यादा प्रभावित किया है अरल ने अपनी जीवन काल के पिछले 32 वर्षों में सर्वाथिक आश्चेरेजनक रहसी को बदलते समय के साथ कई बार संशोथित किया इन परिवर्थनों की कारम और इनके बावजूद मेरा विश्वास है कि आप इस मूल रिकॉर्डिंग के एतिहासिक महत्व की सराहना करेंगे जब आप सुनेंगे तब निश्चित तोर पर गोर करेंगे कि ये संदेश आज भी उतना ही सही उतना ही किम्ती और उतना ही महत्वपूर्ण है जितना कभी उस समय था तो अब मैं आप सब को आमंत्रत करती हूँ कि आप आराम से बैठ जाएं और अर्ल नाइटिंगल के इस मूल रिकॉर्डिंग सरवाथिक आश्चर जनक रहसे का आनन्द उठाएं मैं आपको बताना चाहूँगा कि इस दुनिया का सबसे आश्चर जनक रहसे क्या है इस बात को अभी बहुत लंबा समय नहीं गुजरा है कि महान चिकटसक और नोबेल पुरसकार विजेटा अलबर्ट स्विल्जर से लंदन में एक इंट्रव्यू के दौरान किसी रिपोर और आज मैं भी इसी के बारे में आप से बात करना चाहता हूँ आज हम एक सुनहरे युग में रह रहे हैं ये वो दौर है जिसके लिए आपनी हजारों वर्षों से सपने देख रहा था और महनत कर रहा था लेकिन जब आज ये दौर हमें उपलब्द हो गया है तो हमने इस सो लोगों को लेते हैं जिन्होंने 25 वर्ष की उमर में अपने कारियर की शुरूआत की क्या आपको अनवान है कि 65 वर्ष की उमर तक पहुंचते पहुंचते इनके साथ क्या होगा? पचीस की उवर में शुरुआत करते हुए इन सब का विश्वास है कि ये कामियाब होंगे यदि आप इन में से किसी से भी पूछें कि क्या आप कामियाब होना चाहते हैं तो वो कहेगा नश्यत तोर पर और आपने गोर भी किया होगा कि उसकी आँखों में जीवन के प्रते एक उत्सुकता एक जिग्यासा है आँखों में एक खास तरह की चमक और हावभाव में एक स्पष्ट दृरता है और जीवन उसके सामने एक खुबसूरत एक रोचक अभियान की तरह होगा लेकिन 65 वर्ष की उम्र आते आते जानते हैं क्या होगा 65 वर्ष की उम्र तक उन में से एक अमीर बन गया होगा चार आर्थिक रूप से आत्म निर्भर हो चुके होंगे इस उमर में भी काम कर रहे होंगे और बाकी नब्बे टूट चुके होंगे अब ज़रा एक पल सोचिए, सौ लोगों में से सिर्फ पांच किसी इस तर तक पहुँच सके इतने ज्यादा नाकाम क्यों रहे, उस चमक, उस चंगारी का क्या हुआ, जो पचीस वर्ष के उमर में उनके भीतर थी वे सपने वे उमीदें वे योजनाएं क्या हुई, आदमी जो करना चाहता है और जो कर पाता है उसके बीच इतना बड़ा अंतर क्यों है जब हम ये कहते हैं कि सिर्फ पांच प्रतिशत ने सफलता हासिल की, तो हमें सफलता को सपष्ट भी करना होगा और ये है सफलता की परिभाशा सफलता का अर्थ है किसी महान लक्ष को सपष्ट नरधारित कर उस दिशा में आगे पढ़ना अगर एक आदमी पहले से नरधारित लक्ष की दिशा में काम कर रहा है और जानता है कि वो कहां जा रहा है और कहां उसे जाना है तो वही आदमी सफल है यदि वो ऐसा नहीं कर रहा है तो वो असफल है यानि सफलता निर्धारत लक्ष को समस्ते हुए उस दिशा में आगे बढ़ना है महान मनोवग्यानिक रोलो में ने एक अदभूत किताब लिखी है मनुष्व की स्वेम की खोच इस पुस्तक में उने कहा है हमारे समाज में साहस और होसले की विपरीत चीज कायरता नहीं है बलकि ये है अनरूपता आज हमारे सामने जो सबसे बड़ी मुसीबत है वो है अनरूपता यानि बिना सोचे समझे भीड के अनरूप चलने की मनस्त थे अधितांस लोग वैसा ही कर रहे हैं जैसा दूसरे कर रहे हैं ये जाने समझे बगएर कि क्यों लगबख साथ वर्ष की उमर से हम पढ़ना शुरू कर देते हैं पचीस के होते होते हम रोजी रोटी कमाना शुरू कर देते हैं साथ ही परिवार की देखभाल भी लेकिन 65 वर्ष की उमर का होने पर भी हम ये नहीं सीख पाते कि आर्थिक रूप से आत्म निर्भर और निश्चन्द कैसे हुआ चाहे क्यों इसलिए कि हम बस औरों की लीग पर चलते हैं और मुश्किल यही है कि हम समाज के उस बड़े और गलत प्रतिशत का अनुकरन कर रहे हैं यानि उन 95 प्रतिशत का जो काम्याप नहीं हुए अब सवाल यह है कि ये लोग इतनी बड़ी संख्या में लोग औरों की नकल क्यों करते हैं इसका उत्तरवे भी नहीं जानते इन लोगों का विश्वास है कि परिस्थतियों ने उनका जीवन एक सांचे में गढ़ दिया है ऐसे लोग बाहर से बाहरी शक्तियों से नरदेशत होने बाले लोग है एक बार बहुत सारे कामकाजी लोगों पर एक सर्वे किया किया और उनसे ये सवाल पूछे गए कि आप काम क्यों करते हैं सुबह सवेरे क्यों उठते हैं बीस में से उननीस लोगों के पास इसका कोई कारण नहीं था यदि आप उनसे पूछें तो वे कहेंगे सवी लोग सवेरे उठकर काम पर निकल जाते हैं और यही कारण था कि वे इसे करते थे क्योंकि बाकी लोग भी ऐसा ही कर रहे हैं अब हम सफलता की अपनी परिभाशा पर वापस चलें सफल कौन होता है सिर्फ वही आदमी जो अपना लक्ष पष्ट कर फिर उसकी तरफ आगे बढ़ता है ऐसा आदमी कहता है मुझे जीवन में ये बनना है और फिर उस दशा में काम शुरू करता है मैं आपको बताता हूँ कि सफल लोग कौन है वो स्कूल टीचर सफल है जो बच्चों को इसलिए पढ़ा रही है क्योंकि वो यही करना चाहती थी वो औरत अपने जीवन में सफल है जो एक पतनी और एक मा है क्योंकि वो पतनी और माही बनना चाहती थी और वो अपनी जिम्मदारी अच्छी तरह निभावी रही है वो कोने का गैस स्टेशन चलाने वाला आदमी सफल है क्योंकि उसने यही पेशा अपनाने का लक्ष नरधारित किया था वो सेल्समेन कामयाब है जो एक टॉप सेल्समेन बनना चाहता है और इसी उद्धेश से अपना व्यवसाय जमाता है हर वो आदमी सफल है जो पहले से अपना सोचा और नरधारित काम काफी सोच विचार कर कर रहा है क्योंकि यह वही काम है जिसे उसने सोच विचार कर करने का फैसला किया था लेकिन 20 में से सिर्फ एक आदमी ही ऐसा कर पाता है और किसी से कोई प्रतिसपर्धा करने की जगे हमें स्वैम अपना कुछ मौलिक स्रिजद और स्थापित करना है लगभग 20 शालों तक मैं उस कुझी की खोश करता रहा जिससे आदमी के आने वाले कल के बारे में पहले से सब कुछ मनमाफिक निर्धारित किया जा सके क्या इसkte कोई कुझी है? मैं जानना चाहता हूँ जिससे भवश के बारे में सब कुछ तै कर दिया जाए और हम पहले से ही उसकी भवश चावानी कर सकें क्या इसकोई कुझी है? जो आदमी को सफल होने की गारंटी दे सके काश आत्मी इस कुंजी के बारे में जान सके और इसे इस्तिमाल करना जान सके मैं आपको बताऊँ ऐसी कुंजी उपलब्द है और मैंने इसे पाया भी है क्या आपको कभी इस बात पर हैरत हुई है कि दुनिया में इतने सारे लोग कड़ी महनत और इमानदारी से काम करते हैं लेकिन उन्हें जीवन में कुछ खास हासल नहीं हो पाता जबकि कुछ लोगों को बिना महनत किये ही बहुत कुछ उपलब्द हो जाता है यानि उनके हातों में कोई जादू है जी हाँ आपने कई लोगों को कहते भी सुना होगा वो जिस चीज को भी छूड़ेता है सोना हो जाता है क्या आपने कभी गौर किया है कि एक आदनी जो अपने जीवन में काम्याब हुआ वो हमेशा सफलता के दिशा में ही प्रतन शील रहा जबकि असफल ग्यक्ते हमेशा असफलता के दिशा में ही काम करता रहा ऐसा सिर्फ लक्षों की वज़े से ही हुआ हमने से कुछ लोगों के सामने लक्षे होते हैं और वे उसी दिशा में काम करते हैं जबकि कुछ लोगों के सामने कोई लक्षे ही नहीं होता लक्षे साथ रखने वाले वेक्टी सभल होते हैं क्योंकि उन्हें मालूम होता है कि किस दिशा में आगे बढ़ना है एक ऐसे जहाज के बारे में सोचिए जो बंदरगाह से बस चलने ही वाला है अपनी यात्रा के पूरे नक्षे और पूरी योचना के साथ जहाज के कैप्टन और चालक दल्के सरस्यों को ये अच्छी तरह मालूम है कि इसे तहाँ जाना है और कितना समय लगेगा इस जहाज के सामने एक सपष्ट लक्ष है स्पष्ट लक्ष और स्पष्ट मैप रखने वाला जहाज 10,000 बार अभियानवे से 9,999 बार अपने उसी लक्ष पर पहुँचेगा जहां के लिए ये रवाना हुआ था यानि शत्प्रतुशत लक्ष पर अब इसी तरह के एक दूसरे जहाज के बारे में सोचिए बंदरगाह से निकलने के बाद जहाज या तो डूब जाएगा या तूफान में घर जाएगा या फिर किसी विरान टापू पर बंद हो जाएगा ये किसी स्थान पर पहुँची नहीं सकता क्योंकि इसके सामने ना तो कोई लक्ष है और नहीं इसके साथ कोई मार्ग दर्शन बिल्कु यही बात मनुष्य पर भी लागू होती है एक सेल्समैन का ही उधारन लीचे आज दुनिया में कुशल सेल्समैन के विवसाय से बढ़कर काम्याबी की उमीर किसी और पेशे में नहीं है अगर हमारे सामने लक्ष पच्ट हों और हम अपने काम में होश्यार हों तो सेलिंग प्रोफेशन याने बिक्री का विवसाय दुनिया का सबसे ज्यादा आमदनी वाला पेशा है आज हर कमपनी को होश्यार से होश्यार सेल्समैन के जरूरत है और वे उसे बढ़ा चढ़ा कर पारिश्यार में देने को तयान है उनके लिए तरके की असीन संभाबनाएं है लेकिन आपको ऐसे कुशल लोग कितने मिल पाते है किसी ने एक बार कहा भी था कि आज मानव जाती का पूरा ध्यान मजबूत लोगों को फाइदा उठाने से रोकने में नहीं बलकि कमजोर लोगों को नुक्सान उठाने से रोकने में है आज अर्थ विवस्था के तुलना एक काफिले से की जा सकती है जिस तरह काफिला उसी गते से आगे बढ़ता है आज आजेविका के लिए या परिवार चलाने के लिए किसी खास बुद्ध या प्रतिभा की जरूरत भी नहीं पड़ती आम तोर पर आदमी रोजी रोटी की इसी सुरक्षा की तलाश में रहता है और ये तखा कथ़त सुरक्षा हमें उपलब्द भी है लेकिन ये फैसला हमें करना है कि सीमा रेखा से कितनी उचाई का लक्षे हम अपने लिए निर्धारित करना चाहते है चलिए अब हम दुनिया के सबसे अश्यर जनक रहसे पर यानि जो कहानी मैं आपको सुनाना चाहता हूँ उस पर वापस चले जीवन में इस पश्यर लक्ष रखने वाले लोग क्यों सफल होते हैं ? और लक्ष वहीन लोग क्यों असफल हो जाते हैं ? चलिए अब मैं आपको कुछ ऐसी बातें बताता हूँ जने आप अगर सच में समझ लेते हैं तो आपके जीवन में बहुत जल्दी बदलावाएगा जो कुछ मैं आपसे कहने जा रहा हूँ अगर आप उसे पूरी तरह समझ लें तो आपका जीवन ऐसा नहीं रहेगा जो आज है आपको अचनक वो सवभाग्य मिल जाएगा जो अरसे से आपको लुभाता रहा है आप जो कुछ भी चाहते हैं वो सब आपके समक्ष साकार हो जाएगा और आप उन सभी चिंताओं समस्याओं और परिस्थतियों से मुक्त हो जाएंगे जो अरसे से आपको घेरे हुए थ ये हम जैसा सोचते हैं वैसा ही बनते हैं। पूरे इतिहास में जो भी महान बुद्धिमान लोग हुए हैं। चाहे वे शिक्षक हों, दार्शनिक हों या पैगंबर हों। उनके विचारों में कई मुद्दों को लेकर मद्भेद रहा है। लेकिन एक मात्र इसी मुद्दे प आहे और पुद्धिक्षक तरे तो हर चीज उसे हासिल हो सकती है। बहुत लंबे और गहन चंतन मनन के बाद मैं इस नतीजे पर पहुंचा हूँ कि एक निश्यत लक्षे वाला मनुशे हर हाल में इसे पूरा करता है और अगर दृड इच्छा शक्ति हो तो इसकी राह में क पूरे दिन भर सोचता है। विलियम जेम्स ने कहा था मेरी पीड़ी की सबसे बड़ी खोज यही है कि मनुशे अपनी सोच और अपने विचारों में परिवर्तन लाकर अपने जीवन को भी बदल सकता है। और उन्होंने ये भी कहा कि जरूरत सिर्फ इस बात की है कि हम बांचित चीजों को वास्तों में घटत हुआ माननें। धीरे धीरे इस सोच का जीवन से ऐसा संपर्क स्थापित होता चला जाएगा कि बांचित चीजें वास्तों में यथार्त बन दरसल हमारी सोच, हमारी आदितों और भावनाओं से इस कदर गुच जाती हैं कि हमारा व विद्वान बनना चाहते हैं तो विद्वान बनेंगे। इसी प्रकार जड़ी आप भला बनना चाहते हैं तो निश्चत तोर पर भले बन जाएंगे। आपको सिर्फ ये करना है कि वस्तों विशेश या लक्ष के लिए वास्तवे कि च्छा शक्ते विक्सित करें और उस द पूर्मन विंसेंट पेले ने कहा है कि पूरी सृष्टि के महानतम नियमों में से ये एक है कि अगर आपकी सोच नकारात्मक हो तो नकारात्मक परिणाम ही आपके सामने आएंगे। और यदि आप सकारात्मक सोचें तो जो भी आप करेंगे उसका नतीजा भी सकारात्मक हो गातनी है कि वे हमें कोशिश करने से भी भैभीत कर देती हैं और हम उन सभी मोर्चों पर हार जाते हैं जहां हम जीत सकते थे। जॉर्ज बरनाद शौ का कहना है कि लोग अपनी हालत के लिए हमेशा अपनी परिस्थितियों को दोच देते हैं लेकिन मैं परिस्थितियों में बिश्वास नहीं करता इस दुनिया में काम्याबी हासिल करने वाले लोग वे लोग हैं जिन्होंने काम की शुरुआत की और अपनी मन्चाही परिस्थितियां खुद बनाई ये वास्तविक्ता कितनी सुखत है और जिस किसी ने भी इस पर बिश्वास किया है उसने सफलता हा जिसे नहीं मालूम कि उसे कहां जाना है और जो उसी वज़े से संशय, भय, चिंता और परिशानियों में घिरा है वो वैसा ही हो जाएगा जैसा कि वो सोच रहा है और अगर ऐसा है कि वो किसी भी चीज़ के बारे में नहीं सोच रहा है तो वो आदमी कुछ भी नहीं बन प कल्पना कीजिए कि एक किसान के पास थोड़ी जमीन है, जमीन बड़ी अच्छी और उपजाओ है, जमीन में क्या बोया जाए ये फैसला पूरी तरह किसान का है, वो जो चाहे बोय, जमीन को इससे कोई मतलब नहीं है, ये ध्यान दीजिए कि मनुष्य का मन भी जमीन के ही समा है, बलकि हम मानव मन की तुलना में ही जमीन का उधारन दे रहे हैं, जमीन की ही तरह मन को भी इस बात से कोई मतलब नहीं है, कि आप उसमें कैसे विचार बोते हैं, बस जो कुछ भी इसमें बोया जाएगा, वो उसी की फसल आपको वापस लोटाएगा, यही वास्तविक्त लागू होती है सकारात्मक और नकारात्मक विचारों के साथ, यदि आप सकारात्मक विचार बोएंगे तो काम्याबी की फसल काटेंगे, और यदि नकारात्मक विचार बोएंगे तो नाकामी ही हाथ लगेगी, कल्पना कीजिए कि उस किसान के हाथ में दो तरह के बीज है एक तो किसी अनाच का और दूसरा किसी जहरीले पौधे का किसान जमीन में दो स्थानों पर दोनों बीजों को बो देता है वो उन स्थानों पर पानी देता है और उनकी देखभाल करता है अब जमीन जो कुछ बोया गया है उसे वापस लोटाती है दोनों पौधे उपते हैं एक अन्नका और दूसरा जहरीला बाइबल में कहा भी गया है आप जैसा बोईंगे वैसा ही काटेंगे याद रखिए कि जमीन को इस बात से मतलब नहीं है कि वो अन्न लोटा रही है या जहर अब मानों मस्तिश के जमीन से कहीं ज्यारा भरोसे मंध है कहीं ज्यारा उरवर और कहीं ज्यारा जमतकारी लेकिन ये जमीन के सिध्धानत पर ही काम करता है ये भी इस बात की चिंता नहीं करता कि हम इसमें क्या बो रही है बस जो कुछ बोया जाएगा उसे ही इसे वापस लोटाना है चाहे वो सफलता हो असफलता हो एक निश्चत सपस्ट लक्ष हो या असमंजस के स्थेते घलत फहमी हो भै हो या चिंता हो कुछ भी हो बस जो भी हम इसमें डालेंगे वही ये हमें वापस लोटाएगा आपको मालूम है कि मानव मस्तश्क आज इस धर्ती पर एक मात्र अंतिम महादेश है जिसका आज तक अन्वेशन नहीं हुआ है इसमें हमारी कल्पने से भी परे सुक समर्द्धी भरी पड़ी है यदि हम सकारात्मक विचार डालें तो ये भारी सभलता और सुक समर्द्धी हमें वापस लोटाएगा आप कह सकते हैं कि यदि ये सही है तो लोग अपने मस्तश्क का अधिक इस्तेमाल क्यों नहीं करते लोगों के पास इसका भी जवाब है हमारा मस्तश्क एक उन्नत यंत्र के रूप में हमें जन्म से ही मिला हुआ है नेशल्क मुफ्त और जो चीजें हमें मुफ्त मिलती हैं उनको हम बहुत कम महत्व देते हैं महत्व देते हैं उन चीजों को जो पैसे से आती हैं जबकि हकीकत में इसकी विपरीत बात ही सही होती है आग जो भी चीज़ें हमारे चीवन में वास्तों में महत्वपून हैं वे हमें निशल्क उपलग्द हैं हमारा मस्तिष्क, हमारी आत्मा, हमारा शरीर, हमारी आशाएं, हमारी सपने, हमारी आकांचाएं, हमारी बुद्ध, परिवार, बच्चों और दोस्तों का प्रेम, यहान तक की प्रकृति का उपहार, हवा, धूप और पानी भी ये सबी अनमोल चीजें हमें निशलक मिली हुई हैं, और जिन चीजों के लिए हम पैसे खर्चते हैं, वे इनके मुकाबले काफी हलकी हैं, स्तरहीन और उन्हें किसी भी चीज से बदला जा सकता है, लेकिन प्रकृतिकी और से निशलक मिली चीजें कभी बदली नहीं जा सकती और दूसरी बात ये कि मानव मन की शक्तियों का भरपूर उप्योग नहीं हुआ है मन इतना शक्तिशाली है कि इसे जो भी काम सौपा जायक कर सकता है लेकिन आम तोर पर हम बड़े और महत्पून कामों के बदले छोटे मोटे कामों के लिए ही इसका इस्तेमाल करते हैं कि आपको क्या करना है अपना लक्ष अपने मस्टश के रूपी जमीन में बो दीजिए ये आपके पूरे जीवन का सबसे महत्पून फैसला है आप एक बेहत कामयाब सेल्समैन बनना चाहते हैं कमपनी के कुशल और सक्री करमचारी के रूप में जगे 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 जाना चाहते हैं आपको सिर्फ ये करना है कि इस लक्ष रूपी बीज का रोपन अपने दिल और दिमाग में कर लें जतन से एकागर चित होकर इसकी देख भाल करें लक्ष की दिशा में आगे बढ़ें कारिशील रहें और एक दिन आपका सपना हकीकत में बदल जाएगा कोई सवाल ही नहीं है कैसा ना हो आप समझ लीजिए कि ये प्रकृति के अन्य नियमों की तरह एक नियम है जैसा सर आइसेक नियम का गुरुत्वा कर्शन का नियम है कि यदि आप किसी अमारत की छट से चलांग लगा दें तो आप नीचे ही आएंगे उपर नहीं जा सकते क्रकृति के सभी नियम हमेशा सही होते हैं हमेशा कांग करते हैं आप भी बिलकुल सकारात्मक दिशा में अपने लक्षे के बारे में सोचिए हमेशा जागी आँखों से सपना देखिए कि आप में अपना लक्षे हासल कर दिया है उन कामों के बारे में सोचिए और खुद को उन्हें करता हुआ भी देखिए जो लक्ष तक पहुँचने के बाद आपको करने है आज हमारे समय के दोर कोई यदि और शदियों का युग या अलसर और नर्वस ब्रेकडाउन का युग कहा जाए तो गलत नहीं होगा आज जब चिकिटसा विध्यान ने स्वास्त और लंबी उम्र पानी की दिशा में इतनी काम्याबी हासल कर ली है लेकर इसके बावजूद लोग समस्याओं से जूजने में तनाव गरस्त हो रही है और खुद को असमाईक मौत की तरफ धकेल रही है ऐसा इसलिए हो रहा है क्योंकि उन्होंने महान ट्राकरतिक नियमों को अपनाना नहीं सीखा जो हमारे लिए बेहत कारगर और लाबकारी है कृपया अप साइट भी सुनिये हमारे सोचने विचारने के तरीके में ही ये चमतका छुपा है दरसल हर व्यक्ति अपनी समस्त सोच का ही योगफल होता है वो सुईकार करे या न करे लेकिन वो आज जहां जिस स्थति में भी है वो उसकी अपनी सोच का ही नतीजा है हमने से हर एक को भविश में भी अपनी आज की सोच का ही प्रतिफल मिलने वाला है क्योंकि आज, कल, यागले महीने, यागले वर्ष, हमारी सोच की जो दिशा रहेगी, उसी से हमारा भविश्य या हमारा जीवन निर्धारे धोगा आपका मन मस्तश की ही आपके संपून व्यक्तित्व और जीवन को निर्धेशित करता है मुझे याद है, एक बार में कहीं जा रहा था, रास्ते में सुलक के नारे, मन एक भारी भरकम मशीन को भीशन आवास के साथ काम करते देखा मशीन एक बार में करीब 20 टन मिट्टी उठा रही थी और एक छोटा सा आदमी पहिया हातों में था में मशीन को निर्धेशित कर रहा था एकदम से मुझे लगा कि इस मशीन की तुलना मानव मस्तश के से की जा सकती है और विशाल उर्जा के स्रोत इस मस्तश के रूपी मशीन का नियंतरन हमारे अपने हाथों में है क्या आप हाथ पर हाथ धरे बैठे रहेंगे और इस शक्तशाली मशीन को इसी के भरों से छोड़कर किसी खड़ में गिर जाने देंगे या आप दोनों हाथ मजबूती से इसके वील पर जमाए रखेंगे और इसकी ताकत किसी खास उद्देश के लिए लगाएंगे ये दोनों विकल्प आपके उपर हैं क्योंकि आप ड्राइविंग सीट पर बैठे हैं और मशीन का नियंतरन आपके हाथों में है अब देखाना आपने कि हमें सफलता प्रदान करने वाला नियम भी एक दोधारी तलवार की तरह है हमें अपनी सोच अपने विचारों पर नियंदरन रखना चाहिए विचारों का ये नियम जहां एक और आदमी को सफलता सुक और समर्द्ध की और ले जाता है उसे जीवन में वे खुशियां उपलब्द कराता है जिनका उसने अपने और अपने परिवार के लिए कभी सपना देखा था वहीं दूसरी और यही नियम उसे गटर में भी धखेल सकता है सब कुछ इस बात पर निर्भर करता है कि मनुशिक किस तरह इस नियम का इस्तिमाल करता है यही है दुनिया का सबसे आश्यर जनक रहसे अब सवाल यह है कि मैं इसे आश्यर जनक क्यों कहूं और रहसे भी क्यों कहूं वास्तों में ये कोई रहसे तो बिलकुल नहीं है पहले पहल किसी बुद्धिमान व्यक्ति ने इस प्राकरतिक नियम की सच्चाई प्रमानिक की थी और बाद में पूरी बाइबल में बार बार इसका जिक्र हुआ है लेकिं बहुत थोड़े लोगों ने इसे समझा और सीखा है यही कारण है कि ये डोगों के लिए अश्चर जनक है और इसी वज़े से ये रहसे भी बना रहा है मेरा विश्वास है कि यदि आप अपने शहर की गलियों में जाएं और एक एक कर हर व्यक्ति से पूछें के सभलता का रहसे क्या है तो आपको महीने भर की कोशिश के बाद ऐसा एक भी आदमी नहीं मिलेगा जो आपको ये बता सके आज जो कुछ हमने जाना है वो हमारे लिए वास्ताओं में अक्कंत मूलेवान है यदि हम इसे समझ कर इसे जीवन में लागू भी कर सकें ये ना सिर्फ हमारे लिए बल्के हम से जुड़े और हमारे आसपास के हर व्यक्ति के लिए महत्पून है जीवन को नीरस और उबाओं नहीं बल्के एक उतेजना पून अभियान होना चाहिए आदमी को अपने जंदगी पूरी जंदा दली से भरपूर जीनी चाहिए उसे सुबे सबेरे नीन तूटने पर खुश होना चाहिए उसे अपना मन पसंद व्यवसाए करना चाहिए क्योंकि वो इसे बहतर ढंग से करता है एक बार मैंने एक दैनिक के संपारक का व्याख्यान सुना था उन्होंने अंत में जो कुछ कहा उसे मैं कभी भूला नहीं पाया उन्होंने कुछ इस तरह कहा था कि अपने व्यवसाए में मैंने कई बातें जानी एक तो ये कि लोग मूल रूप से भले होते हैं और ये भी के हम सभी कहीं से आएं हैं और हमें कहीं जाना है इसलिए इस धर्थी पर बीच का समय हमें एक रोमान्चक अभियान की तरह बिताना है स्रिस्ट के रचाईता ने कहीं पहुंचने के लिए कोई सीली नहीं बनाई है लेकिन उस महान शिक्षक ने उस रचाईता ने समय समय पर इस रहसे का उधगाटन किया है कि तुम जैसा विश्वास करोगे वो तुम्हारे समक्ष सत्य बन कर अब तरित होगा मैं आपको परीक्षा का एक मौका देना चाहता हूँ ये परीक्षा 30 दिनों तक चलेगी यदि आपने अच्छी परीक्षा दी तो ये आपके जीवन को बहतर से बहतर रूप में पूरी तरह पदल देगी सतरवी शतादी में वापस लोटें जब महान वैग्यानिक सर आईजक न्यूटन ने हमें भावतिकी के कुछ नियम बतलाए थे जो मनुष्य पर भी उतनी ही सक्चाई से लागू होते हैं जितनी की स्ष्ष्ष्टी की अन्यवस्तूओं पर इन नियमों में से एक है कि प्रतेक्रिया की बिलकुल समान और विपरीत प्रतेक्रिया होती है यदि हम अपने आप पर इसे लागू करें तो इसका मतलब है कि हम मूले चुकाए बिना कुछ भी हासिल नहीं कर सकते तीस दिनों के आपके प्रयोग का नतीजा बिलकुल उसी अनुपात में होका जिस अनुपात में आपने प्रयास किया होका एक डॉक्टर बने के लिए आपको कई वर्शों तक कटिन परिश्चम और अध्धिन करने का मूले चुका नहोका उसी तरह औरों को समझाने या सहमत कराने में या विक्री के व्यवसाई में भी हमारी सफलता इस बात पर निर्भर करेगी कि चीजों को बेच सकने की या विचारों को दूसरों तक पहुँचाने की या स्वीकरित कराने की भी हमारी ख्शमता कितनी है लेकिन औरों को बेहतर जीवन पाने का तरीका समझाने में हमारी सफलता इस बात पर निर्भर करती है कि हम अपने प्रयास में कितना मूले चुकाते हैं और हमें ये मूले चुकाने को तैयार भी रहना चाहिए अब सवाल है कि ये मूले है क्या? इसमें कई बाते हैं पहली तो ये कि हमें बाउधिक रूप से और भावनात्मक रूप से ये समझ लेना चाहिए कि हम जैसा सोचते हैं बिलकुल वैसा ही बनते भी हैं इसलिए अपने जीवन को नियंतरत करने के लिए हमें अपने विचारों को नियंतरत करना होगा यानि हमें अच्छी तरह समझ लेना होगा कि जैसा हम बोएंगे वैसा ही काटेंगे दूसरी बात हमें अपने मन से सभी अडचनों और बेडियों को काट फेकना होगा और ये सोचकर काम को अधिकतम आगे बढ़ाना होगा कि यही काम हमारे लिए दैवी रूप से निर्धारित है यानि ये समझना होगा कि सभी सीमा रेखाएं हमारी खुद की बनाई हुई हैं और हमारे सामने कल्पना से भी बढ़कर अवसर मौचूद हैं अर्थात हमें तमाम संकीरनताओं से और पूरबा ग्रहों से उपर उठना होगा तीसरी बात अपनी समस्या पर सकारात्मक रूप से सोचने के लिए खुद को प्रिरित करने में पूरी क्षमता और साहस का इस्तेमाल करना होगा और साथ ही अपने लिए एक निश्यत और स्पष्ट लक्ष दिर्भारित करने के दिये भी अपने मस्तिश को लक्ष के बारे में सभी संभव कोणों से विचार करने का अवसर देना होगा अपनी कलपना को खुली छूट देनी होगी कि वो हर संभावित समाधान की परक कर सके ये विश्वास करने से इंकार करना होगा कि लक्ष प्राप्ति के मार्ग में कभी कोई परिस्थ पे आपको हरा भी सकती है जब आपको लक्ष की और ले जाने वाला मार्ग स्पस्ट दिखे तो बिलकुल ततपरता से फैसला लेते हुए काम करना होगा और अपने आपको लगातार इस तत्थ से अवगत कराते रहना होगा कि आप अपनी उपलब्धियों के ख्षेतर के बीच और बीच खड़े हैं और चोथी बात कि आप जो कुछ भी कमाएं उसका दस प्रत्रशत नश्चत रूप से बचाएं ये हमेशा याद रखें कि आपका व्यवसाय चाहे जैसा भी है यदि आप मूली चुकाने को तयार हैं तो उसमें अनंतसम भावनाएं भरी पड़ी हैं आईए हम उन महत्वपून बिंदूओं को दोहराने जो एक खुबसूरत जीवन बिताने के मूली के तौर पर हमें चुकाना है पहला हम वैसा ही बनेंगे जैसा हम सोच नहीं दूसरा कलपना शब्द का महत्व समझें और अपने मस्तिश को उची उड़ान भरने दें और अब मैं 30 दिनों के परीक्षण को समझाने की कोशिश करूंगा अपने दिमाग में ये सपष्ट कर लें कि इस परीक्षण में आप कुछ भी खोने नहीं जा रहे हैं बलके मुम्किन हैं कि आप सब कुछ पा सकते हैं दो बाते हम सब पर लागू होती हैं हम सब कुछ न कुछ चाहते हैं और हम सब किसी न किसी चीज से भैभीत रहते हैं मैं चाहूंगा कि आप एक कार्ट पर लिखें कि वो क्या चीज है जिसे आप सब से ज़्यादा चाहते हैं हो सकता है कि ये रुपिया पैसा हो आप अपनी आमदनी दोगुनी करना चाहते हो या एक खास परिमार में रुपिया कमाना चाहते हो हो सकता है कि आप एक खुबसूरत मकान चाहते हो या अपने व्यवसाय में एक काम्याबी चाहते हो या फिर जीवन में एक खास मकाम की तमना हो आपको या फिर परिवार में ज्यादा तालमेल और एक्ता किया भिलाशा हो हम सब कुछ न कुछ की तमन्ना जरूर रखने हैं आप अपने कार्ट पर सपश्ट लिखिए कि आपकी कामना क्या है ये निश्यत कर लीजिए कि यही आपका एक मात्र और सपश्ट लक्ष है आप अपना ये कार्ट किसी और को मत दिखाईए बल्कि उसे अपने पास रखिए ताकि आप दिन भर में कई बारे से देख सकें इस पर लिखे गए लक्षे के बारे में हर सुबह नीन से जागने पर प्रफुलत और शांत चित्त से सोचिए दिन भर में जितनी बार मौका मिले इस कार्ट को देखिए और रात में सोने जाने से पहले भी देखिए कार्ट को देखते समय ये बात याद रखें कि आप वैसे ही बनते हैं जैसा आप सोचते हैं और चूंकि अभी आप अपने लक्ष के बारे में सोच रहे हैं इसलिए ये समझे के बहुत जल्दी ही आप इस लक्ष को हासिल कर लेंगे दरसल जिस पल आपने अपने इच्छा कार्ट पर लिखी और उसके बारे में सोचना शुरू किया उसी पल से वो लक्ष आपका हो किया जब आप काम से बाहर निकलते हैं तो आस पास पहले प्रचुरता की और देखिए इस तरह की प्रचुरता पर आपका भी उतना ही अधिकार है जितना औरों का है यदि आप चाहें और प्रयत्न करें तो ये प्रचुरता आपकी हो सकती है अब हम थोड़े मुश्किल हिस्से की तरफ आते हैं मुश्किल इसलिए कि इसके अनुसार आपको कुछ नई आदतें विक्सित करनी होगी और नई आदतें आसानी से नहीं बनती हैं लेकिन अगर एक बार पढ़ जाएं तो फिर जीवन भर आपके साथ बनी रहती हैं जिस चीज से भी आपको भै लगता हो उसके बारे में सोचना बंग कर दीजिए हर बार जब कोई भैनक और नकारात्मक विचार आपके मन में आए तो उसकी जगे पर अपने सकारात्मक और महतपून लक्षे का विचार उसकी सजीव कल्पना मन में ले आएए इस दौरान ऐसा समय भी आएगा जब आपको लगेगा कि ये प्रियास छोड़ दिया जाए क्योंकि आदमी के लिए सकारात्मक सोचने के अपेक्षा नकारात्मक सोचना ज्यादा आसान होता है और यही वज़े है कि सिर्फ पांच प्रत्रशत लोग ही कामयाब हो बाते हैं आपकी कोशिश होनी चाहिए कि आप इसी प्रत्रशत वाले वर्ग में अपनी जगे बनाए इन 30 दिनों के लिए आपके मस्तिश का नियंतरन पूरी तरह आपके हाथों में होना चाहिए इस दोरान दिमाग को वही सोचना होगा जिसकी अनुमती आप दें 30 दिनों की इस परीक्षन अवरी के दोरान हर दिन आप उससे भी ज्यादा काम करें जितना आपको करना है इसके अलावा एक उत्साही सकारात्मक रुख बनाए रखने के लिए पहले से भी ज्यादा कोशिश करें ये सारा कुछ ये ध्यान रखते हुए करें कि जीवन में आपको उसी अनुपात में कुछ मिलेगा जिस अनुपात में आप लगाएंगे जिस ख्षन आप किसी लक्ष की दिशा में काम करने का फैसला करते हैं उसी ख्षन आप एक सफल ग्रती बढ़ जाते हैं क्योंकि आप उसी ख्षन ऐसे सफल लोगों की श्रणी में आजाते हैं जिनने मालूम है कि वे किधर जा रहे हैं इसका मतलब है कि लक्ष निधारित करने के साथ ही आप प्लत्येक सो में से 6 के 5 लोगों में आके लक्ष किस तरह हासल किया जाए इस चिंता में अपने आपको बहुत ज्यादा मतलजाईए इसे पूरी तरह उस शक्ते पर छोड़ दीजिए जो आप से ज्यादा समर्थ है आपको सिर्फ ये मालूम करना है कि आप किधर जा रहे हैं किस दिशा में जा रहे हैं बाकी के सारे प्रशने जैसे जैसे सामने आएंगे उनका जवाब भी खुद बखुद मिलता जाएका आप धर्मो पदेश के ये शब्द याद रखिए और उन्हें परीक्षन के दौरान हर दिन अपने सामने रखिए प्रशने पूछा और उसका जवाब तुम्हें प्राप्त होगा खोजो और तुम उसे पालोगे दस तक दो तुमारे लिए दवार खुलेगा क्योंकि हर वो व्यक्ते जो जिग्ज्यासा रखता है उत्तर पाता है जो ढूरता है उसे प्राप्त होता है और जो दस्तक देता है उसके लिए द्वार खुलता है ये शब्ड जितने सहज हैं उतने ही चमतकारी भी दरसल ये सिध्धान्त इतना सरल है कि हमारे कटिन शब्डों में उलज़कर इसे समझना शायद ज्यादा मुश्किल होगा बस आप के लिए जरूरी है कि इन 30 दिनों के दौरान आपके सामने इस पश्च लक्षे हो और उसे पूरा करने का विश्वास थी चाहे आप किसी भी पेशे से जुने हो इन 30 दिनों के दौरान अपना सर्वोत्तम प्रदर्शन करें जैसा अब तक आपने पहले कभी नहीं किया हर दिन अपना लक्ष अपने सामने रखें उसके बाइद जीवन का जो नया पहलू आपके सामने होगा उस पर आपको खुदाश्यर होगा प्रसिद संपादिका और लेखिका दरोथी ब्रैंड ने अपने लिए इस राज को ढूंड लिकाला अपनी पुस्तत वेक अप एंड लिव में इस बारे में उन्होंने लिखा है उनका पूरा चिंतन मनन और दर्शन गैसे इन शब्दों में समा गिया है इस तरहे काम करो, मनों असफल होना संबब है दरोथी ने अपनी परीक्षन अवधी, पूरी इमानदारी और विश्वास से पूरी की और अश्यर जनक सफलता ने उनके पूरे जीवन में बदला ला दिया अब आप तीज दिनों तक अपना परीक्षन करें लेकिन तब तक परीक्षन शुरू ना करें जब तक आप इससे जुड़े रहने के लिए खुद को पूरी तरह तयार न कर लें आप आएंगे कि द्रड लगन शील होने की वज़े से आप में विश्वास भी जलक रहा है कहा जा सकता है कि द्रड लगन विश्वास का ही दूसरा नाम है यदि आपको विश्वास नहीं है तो आप कभी भी लगन से काम नहीं कर सकते यदि तीज दिनों के परीक्षन के दौरान आप असफल हो जाएं यानि नकारात्मक विचारों से पराजित हो जाएं तो फिर से शुरुवात करें धीरे धीरे आपकी नई आदत बन जाएगी और आप अपने आपको उन गिने चुने लोगों में पाएंगे जिनके सामने कुछ भी असंफ़ नहीं है आप अपने कार्ड को मत भूलें जब आप जीने का ये नया धंग शुरू करते हैं तो ये कार्ड आपके लिए नहायद जरूरी है इसकी एक तरफ आप अतना लक्षे लिखें जो भी आपका लक्षे हो और दूसी तरफ धर्मो पदेश की ये पंक्तियां लिखें पूछो और वो तुम्हें मिलेगा धूडो और तुम उसे निश्चत पाओके दस तक दो और द्वार तुम्हारे दिये खुलेगा परिक्षन के दौरान अपने खाली समय में प्रेरख पुस्त के पढ़ें या आपके लिए काफी उपयोगी रहेंगी जीवन में कभी भी कोई महानकार बिना प्रेरणा के संपन्द नहीं हो सका है ये ध्यान रखें कि परिक्षन अवदी के तीस दोनों के दौरान आपकी प्रेरणा अपने हीर्श बिंदो पर रहे सबसे बड़ी बात कि आप चिंता बिलकुल ना करें क्योंकि चिंता भे को जन्म देती है और भे जीवन को तोड़ देता है याद रखें कि आपको अपना लक्ष अपने सामने बिलकुल स्पच्च रखना है बाकी सारी चीजें खुद बखुद तय होती चली जाएंगी ये भी ध्यान रखें कि आप हमेशा शांत और प्रसन नचित बने रहें किसी भी छोटी मोटी बात को इजाज़त ना दे कि वो आपको परिशान या खिन न करे और मार्क से हटा दे हो सकता है कि परीक्षण को कठन जान कर कोई कहे कि मैं इसकी चिंता क्यों करूँ देखिए जीवन में कोई भी असफल होना नहीं चाहता कोई भी अद्गचरा रहना नहीं चाहता कोई नहीं चाहता कि जीवन चिंता भय और निराशा से भरा हो इसलिए आपको हमेशा याद रखना है कि आप जो बोएंगे वही काटेंगे अगर आप नकारात्मक विचारों की फसल बोते हैं तो आप नकारात्मक सोच से भी भरे रहेंगे और यदि सकारात्मक विचार बोते हैं तो आपका जीवन प्रसंद में चित सफल और सकारात्मक बने का और अब एक बात और अक्सर ऐसी प्रविती देखी जाती है कि सुनी गई बातें धीरे धीरे भूलने लगती हैं इसलिए इस रिकॉर्ड को बीच बीच में बजा कर अपने आपको याद दिलाते नहें कि नई आदत विक्सत करने के लिए आपको क्या करना है नियमित अंतराल पर अपने पूरे परिवार के साथ बैट कर इसे सुनें आपको ऐसे बहुत सारे मिलेंगे जिनका कहना होगा कि वे इस नियम को जाने समझें सीखे बिना ही पैसा कमाना चाहते हैं ये वैसे लोग हैं जो बिना कोई परिश्रम किये बिना कोई कीमत चुकाए मुफ्त में ही बहुत कुछ पाना चाहते हैं और ऐसे लोग जीवन में असफ़ल रहते हैं यहां जायज और सार्थक ढंग से पैसा कमाने का सर्वोत्तम तरीका है कि लोगों को उप्योगी और आवश्यक वस्तुएं तथा सेवाएं उपलब्द कराई जाएं हम अपने उत्पाद और सेवाओं का विन में ही लोगों को पैसों से करते हैं इसलिए प्रामानिक नियम के अनुसार हमें उसी अनुपात में आर्थिक लाब हासिल होगा जिस अनुपात में हम लोगों की सेवा करेंगे सफलता कभी भी पैसा कमाने का परिणाम नहीं है बलकि इसके विपरीट सफलता के परिणाम स्वरूप ही हम पैसा कमा पाते हैं और सफलता हमें उसी अनुपात में हासिल होगी जिस अनुपात में हम परिश्यम करेंगे लोगों को अपनी सेवाएं उपलब्द कराएंगे अधिकांश लोग इस नियम को उल्टा समझते हैं उनका मानना होता है कि अगर आप भरपूर पैसा कमा रहे हैं तो आप सफल हैं जबकि सचा ये है कि आप पैसा तभी कमा सकते हैं जब पहले आप सफलता परात करने अनिता उस आदमी की कहानी का उधारन ही बनेगा जो अमीथी के पास बैट गया और कहने लगा कि पहले मुझे आँच दो तब मैं लकणिया डालूगा आप क्या मानते हैं आज दुनिया में कितने लोगों का जीवन के प्रति ऐसा रवया होका उनकी संख्या करोडों अरुबों में होकी जबकि हमें समझना चाहिए कि पहले इधन डालने पर ही आख मिले की ठीक इसी तरह हमें पहले अपने सेवा कार्यों पर ध्यान देना चाहिए और तब पैसों की उम्मीद करनी चाहिए अपने आपको कभी पैसों से मत जोड़ें बलकि परिश्रम, कारे सेवा, सपनों और उन्हें साकार करनी की इच्छा से जोड़ें आप ऐसा करके देखें और फिर देखिए कि आपके पास कितनी प्रचुर संपत्य और सम्रिद्धी आती है सम्रिद्धी भी परस्पर विनमय के नियम पर ही आधारित है कोई भी व्यक्ति जो सम्रिधि के लिए परिश्चम और योगदान करता है वो स्वयम को सम्रिध बनाता है कभी कभी ऐसा हो सकता है कि परिणाम आपको उन लोगों से न मिले जिनकी आप सेवा कर रही हैं, बलकि किसी और जग़े से मिले क्योंकि ऐसा नियम है प्रतिक्रिया की समान और विपरीत प्रतिक्रिया होती है तीस दिन की परीक्षण अवरी से एक एक दिन करके गुजरते हुए हमेशा ध्यान में रखिए क्या आपकी सफलता हमेशा उस सेवा के परिमान और गुणवत्ता से मापी जाएगी जो आपने लोगों को उपलब्द कराई है और पैसा सिर्फ इस सेवा को मापने का एक पैमाना है कोई भी व्यक्ति तब तक सम्ब्रद नहीं बन सकता जब तक वो औरों को सम्ब्रद ना करे इस नियम में कोई अपवाद नहीं है एक बार यदि ये नियम अच्छी तरह समझ लिया जाए तो कोई भी विचारवान व्यक्ति अपना भागे स्वैम बतला सकता है यदि वो और अधिक चाहता है तो उसे लोगों को और अधिक सेवा उपलब्द करानी होगी और यदि वो और कम की चाहत रखता है तो उसे सेवा के परिमान में भी कम ही करनी होगी यही वो मूल्य है जिसे आपको अपनी इच्छा और जरूरतों के लिए चुकाना होगा आप इस नियम को पलट सकते हैं ऐसा कभी भूल कर भी मत सोचिएगा क्योंकि ये असंभव है एक जाने माने मनों चिकित सक में सफलता पाने के लिए छे सूत्री उपाय बताएं हैं पहला एक निश्चित लक्ष नधारित करें दूसरा अंपने को कम आखने वाली नकारात्मक सोच को त्याग दें तीसरा उन सभी कारणों पर विचार करना बंद कर दें जो आशंका जटलाते हैं कि आप सफल नहीं हो सकते इसके स्थान पर उन कारणों के बारे में सोचें जो आपको सफल होने का विश्वास दिलाते हैं अगर नकारात्मक विचार ही आप पर हावी हैं तो अपने बच्पन के दिनों तक पीछे लौड कर उन कारणों को ढून निकालने की कोशिश करें जिनकी वज़े से पहले पहल ये बात आपके मन में बैठ गई कि आप सफल नहीं हो सकते किसी ऐसे व्यक्ति का वरनन लिखकर जिसे आप आदर्श रूप में अपनाना चाहते हैं अपने विशय में अपनी धारणा को बतलें आपने जिस आदर्श सफल व्यक्ति का अनुसरन करने का फैसला किया है उसकी जगह पर स्वेम को रख कर सोचें और उसका अभिने करें मानव सब्वेता के ग्यात इतिहास की शुरुआत से ही विशय शक्ति के लोगों ने जो कुछ कहा है उसको अपनाने की कोशिश करें आप जैसा बनना चाहते हैं वैसा बनने की कीमत चुकाएं ये काम निश्यत रूप से उतना मुश्किल नहीं है जितना की एक असफल नाकाम व्यक्ति के रूप में जीवन चीना तीस दिनों का परीक्षन पूरा करें इसे दोहराएं और फिर दोहराएं हर बार ये आदतें आपके भीतर आत्मसाथ होती चाहेंगी ज्यादा से ज्यादा और एक दिन ऐसा भी आएगा जब आप आश्चेर करेंगे कि आप किसी और धंग से कैसे जीवन व्यतीत कर रहे थे इस नए धंग से जीवन जीएं और प्रचुरता का द्वार आपके समक्ष खुल जाएगा और चारों और से सुख संब्रद्दी की ऐसी बर्शा होगी जिसके बारे में कभी आपने सपने में भी नहीं सोचा होगा पैसा भरपूर मिलेगा लेकिन इससे भी ज्यादा महत्वपून है कि आपको शान्ती मिले और ये नियम अपना कर आप उन किने चुने लोगों में शामिल हो जाएंगे जो शान्त आनंद पून और सफल जीवन रतीत कर रहे हैं आज से ही आरंब कीजिए याद रखिए खोने के लिए आपके पास कुछ नहीं है जबकि पाने के लिए एक बिलकुल नया जीवन आपके सम्मुक है